अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, I hope you all are doing great. So आज की वीडियो में मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक ऐसा होममेड कॉफ़ी स्क्रब जिसे आप डिफरेंट वे से करेंगे तो आपके hands and Feet नरम और मुलायम हो जाएंगे। प्लस जो धूप में बैठ बैठ के टैनिंग हो चुकी है गंदी वाली, हमारी स्किन धूप में बैठने से जो बर्न हो जाती है वो बिल्कुल रिमूव हो जाएगी। प्लस इसे यूज़ करने से स्किन इंस्टेंट लाइटन अप होगी, ब्राइटन अप होगी और इवन टोन हो जाएगी। सो वीडियो को स्किप नहीं करना ताकि कोई भी पार्ट आप स्किप ना कर पाएँ, क्योंकि अगर आप इस स्क्रब को सेम ऐसे ही यूज़ करेंगे जैसे मैं आपके साथ शेयर करूँगी तो आपको इसके बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स मिलेंगे। सो सबसे पहले आपने एक बाउल लेना है, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, प्लस बेल के आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। सबसे पहले आपने लेनी है कॉफ़ी। ये स्किन पर जितनी भी डर्ट, धूल, गंदगी होगी उसे अच्छे से रिमूव करने का काम करेगी, पोर्स को डीपली क्लीन करेगी, जिससे आपके hands and Feet पर विजिबल ग्लो नजर आएगा। जैसा कि आप सबको पता है कि कॉफ़ी में कैफीन प्रेजेंट होता है जो कि ब्लड सर्कुलेशन को इंक्रीज करता है। जब आपकी ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होती है तो आपकी स्किन ब्राइट होती है, लाइट होती है। स्किन पर जितनी भी टैनिंग है वो अच्छे से रिमूव करती है ये कॉफ़ी, और स्किन को स्मूथ करने के साथ साथ एक ज़बरदस्त सा ग्लो भी प्रोवाइड करती है। सो, यहाँ पर मैंने एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर ऐड किया है। अच्छा, ज़रूरी नहीं है कि आप इसी ब्रांड की कॉफ़ी ऐड करें, आप किसी भी ब्रांड की कॉफ़ी ऐड कर सकते हैं, आपको इसके सेम ही रिजल्ट्स मिलेंगे। एक छोटे छोटे सैशे भी आते हैं कॉफ़ी के, आप वो भी ले सकते हैं। तो एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर ऐड करने के बाद नेक्स्ट जो हम इसमें ऐड करेंगे वो है टोमेटो जूस। जैसा कि आप सबको पता है कि ये हमारी स्किन को इंस्टेंट ब्राइट करता है। अगर आपके hands पर कोई डार्क स्पॉट्स है, किसी चोट का निशान रह गया है तो उसको भी बहुत अच्छे तरीके से लाइटन अप करता है, उसे रिड्यूस करने का काम करता है। इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ मौजूद होती हैं। तो यहाँ पर आपने तकरीबन एक चम्मच के करीब टोमेटो जूस ऐड करना है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर लें, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। जी तो नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे लेमन जूस। इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ मौजूद होती हैं। जैसा कि आप सबको पता है कि लेमन हमारी स्किन को वाइटन अप करता है, लाइटन अप करता है, स्किन पे मौजूद डार्क स्पॉट्स, स्कार्स को रिड्यूस करने का काम करता है, प्लस हमारे पोर्स को डीपली क्लीन करता है, जिससे हमारी स्किन का कलर बहुत ज़्यादा इम्प्रूव नज़र आता है, यानी कि हमारी स्किन ग्लो करती है। सो, यहाँ पर मैंने एक चम्मच के करीब लेमन जूस ऐड किया है। अच्छा, मैं एक दूसरा मेथड भी शेयर करूंगी आपके साथ इस स्क्रब को यूज़ करने का। आपको जैसे इजी लगे आप वैसे इसे यूज़ कर सकते हैं।
इसके बाद इसमें ऐड करनी है शुगर यानी चीनी। अच्छा, ये जो शुगर है ये हर घर में मौजूद होती है, लेकिन ये हमारी स्किन के लिए कितना मैजिकल वर्क करती है इसका आपको अंदाज़ा भी नहीं है। अच्छा, शुगर जो है ये नेचुरल स्क्रबिंग का काम करती है और जितनी भी स्किन पर डेड लेयर्स मौजूद होती हैं उन्हें अच्छे से रिमूव करती है, जिससे आपकी स्किन पर ग्लो आता है। सो, यहाँ पर मैंने वन टीस्पून शुगर ऐड की है। अच्छा, शुगर जो है ये आपने ग्राइंड शुगर ऐड करनी है, मतलब पिसी हुई शुगर ऐड करनी है, क्योंकि हमें इसकी ग्रैन्यूल्स ज़्यादा बड़े नहीं चाहिए, ठीक है। इसके बाद आपने नेक्स्ट इसमें ऐड करनी है ग्लिसरीन। ये स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करती है, स्किन पर ड्राइनेस जितनी भी होती है उसे अच्छे से रिमूव करने का काम करती है। बार बार हाथ धोने से हमारे हाथों पर बहुत ज़्यादा ड्राइनेस हो जाती है, हमारे हाथ बहुत ज़्यादा रफ हो जाते हैं, तो ये बहुत अच्छे तरीके से स्किन को सॉफ्ट करती है, स्मूथ करती है और जितनी भी ड्राइनेस होती है उसे रिमूव करने का काम करती है। सो यहाँ पर आपने ज़्यादा ग्लिसरीन ऐड नहीं करनी है, जस्ट थ्री से फोर ड्रॉप्स इस ग्लिसरीन के ऐड करने हैं। अच्छा, अब आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा कि कौन सी ग्लिसरीन यूज़ करें। आप कोई भी ग्लिसरीन यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप भी वही चीज़ें वही ब्रांड यूज़ करें जो इस वीडियो में मैं आपको शो कर रही हूँ। आप इसके ऑल्टरनेट कोई भी ब्रांड यूज़ कर सकते हैं, बस इंग्रेडिएंट्स आपके कंप्लीट होने चाहिए, ठीक है। अच्छा, अगर आपके पास ग्लिसरीन अवेलेबल नहीं है तो कोई मसला नहीं है, आप इसकी जगह आलमंड ऑयल यानी बादाम का तेल भी ऐड कर सकते हैं। आलमंड ऑयल भी हेल्प करता है स्किन को मॉइस्चराइज करने में, प्लस स्किन को वाइट और ब्राइट करने में भी हेल्प करता है, क्योंकि आलमंड ऑयल में विटामिन ई मौजूद होता है जिससे आपकी स्किन वाइट भी होती है और ब्राइट भी होती है। सो ग्लिसरीन की जगह आप आलमंड ऑयल भी ऐड कर सकते हैं, उसके भी जस्ट फोर से फाइव ड्रॉप्स आपने ऐड करने हैं। अब आपने इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसके बाद आपने करनी है स्क्रबिंग। स्क्रबिंग आपने बहुत ध्यान से करनी है, ज़्यादा अपनी स्किन को रगड़ना नहीं है वरना आपकी स्किन डैमेज हो सकती है। हमेशा हल्के हाथों से आप स्क्रबिंग किया करें। अब आपने अपने hands को, फीट को अच्छे से क्लीन कर लेना है और उसके बाद इस स्क्रब को अप्लाई करना है। इसे अप्लाई करने के बाद टेन मिनट्स तक आपने अच्छे से स्क्रबिंग करनी है। आप इसे अपने hands पर, फीट पर, एल्बोज पर, बैक नेक पर इजीली यूज़ कर सकते हैं। आपने टेन मिनट्स तक अच्छे से स्क्रबिंग करने के बाद टेन मिनट्स तक इसे ऐसे ही लगा रहने देना है। अच्छा, जो सेकंड मेथड जिसका वीडियो के स्टार्ट में मैंने जिक्र किया था वो ये है कि आपने सिंपल एक टमाटो लेना है, इसे बीच में से आपने कट कर लेना है, इसमें से हाफ टमाटो आपने लेना है और इसे डायरेक्टली कॉफ़ी में डिप कर लेना है। इसी के ऊपर आपने थोड़ा सा लेमन जूस ऐड करना है, थोड़ा सा आपने इसके ऊपर ग्लिसरीन ऐड करनी है, ग्लिसरीन नहीं तो आपने आलमंड ऑयल ऐड करना है और थोड़ी सी ग्राइंड शुगर इस पर डालकर आप इसकी हेल्प से भी डायरेक्टली स्क्रब कर सकते हैं। सो दो मेथड मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, आपको जो इजी लगे आप उसकी हेल्प से अपनी स्क्रबिंग ईजिली कर सकते हैं।
वैसे अगर मैं पर्सनली बात करूं तो मुझे सेकंड मेथड ज़्यादा पसंद है। मुझे लगता है कि सेकंड मेथड यूज़ करने से ज़्यादा बेटर रिजल्ट्स मिलते हैं। सो कमेंट सेक्शन में लाजमी शेयर कीजिएगा कि आपको कौन सा मेथड ज़्यादा अच्छा लगा। अच्छा, ये जो स्क्रबिंग है ये आप वीक में वन से टू टाइम ईजिली कर सकते हैं, मतलब एक दफ़ा कर सकते हैं या अगर आप चाहें तो दो दफ़ा स्क्रबिंग कर सकते हैं। इससे ज़्यादा आप अपनी स्किन पर स्क्रबिंग ना किया करें क्योंकि आपकी स्किन सेंसिटिव हो जाती है। स्पेशली अगर आप अपनी फेस पर स्क्रबिंग करते हैं तो, तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगी कि 15 डेज़ में वन टाइम स्क्रबिंग किया करें, क्योंकि जितनी ज़्यादा आप स्क्रबिंग करते हैं आपके पोर्स जो से हैं वो ओपन हो जाते हैं। जब डर्ट धूल वगैरह उसके ऊपर पड़ती है तो black heads and white heads होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो कोशिश किया करें फेस पर स्क्रबिंग आफ्टर 15 डेज़ किया करें, लेकिन hands and Feet पर स्क्रबिंग आप वीक में टू टाइम्स ईजिली कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस स्क्रब को आपने 10 मिनट्स तक अप्लाई करना है एंड आफ्टर अप्लाई आपने इसे वॉश ऑफ कर देना है। क्या ही ज़बरदस्त रिजल्ट्स मिलेंगे आपको, आपके hands and Feet सॉफ्ट हो जाएंगे, स्मूथ हो जाएंगे, इंस्टेंट ग्लो नज़र आएगा आपको। जितनी भी ड्राइनेस थी, रफनेस थी, वो छूमंतर हो जाएगी। आपकी स्किन धूप में बैठ बैठ के जो मुरझा गई है, जितनी भी डेड स्किन है, टैनिंग है, वो अच्छे से रिमूव हो जाएगी। इसे आप एक बार लाजमी ट्राई कीजिएगा क्योंकि नेक्स्ट टाइम आपने इसे खुद ट्राई करना है। मुझे पर्सनली ये स्क्रब बहुत ही ज़बरदस्त लगता है क्योंकि टैनिंग को बहुत ही जल्दी रिमूव कर देता है। एक तो कम टाइम लगता है, ऊपर से इंग्रेडिएंट्स आपको अपने ईजिली घर से मिल जाते हैं और इसके रिजल्ट्स भी बहुत ही अमेजिंग है। सो मुझे तो ये स्क्रब पर्सनली बहुत पसंद है। मैंने आपके साथ इसलिए शेयर किया है क्योंकि मुझे इसके बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट्स मिलते हैं। आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में लाजमी शेयर कीजिएगा कि आपको इसके रिजल्ट्स कैसे मिले। I hope आज की वीडियो से आपकी हेल्प हुई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। आपके इस छोटे से सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन मिलती है तो सब्सक्राइब कर दिया करें फ्रेंड्स। मैं मिलूंगी आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में एक अमेजिंग सी रेमेडी के साथ। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मुझे दुआओं में याद रखिएगा, हमेशा पॉजिटिव रहिएगा। टिल टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।